यदि पुलिस आपका एफआईआर लिखने से मना करता है तो आप भी पुलिस को जेल भेजने का पावर रखते हैं। वो कैसे, वही इस वीडियो में आज आपको जानकारी मिलने वाला है। जब भी कोई व्यक्ति के साथ कोई ऑफेंस होता है, कोई अपराध होता है, तो वो व्यक्ति पुलिस स्टेशन जाके एफआईआर लिखवा सकता है, ये उसका अधिकार है। लेकिन यदि पुलिस अधिकारी यहाँ पर एफआईआर लिखने से मना करता है तो यहाँ पर संवैधानिक अपराध भी पुलिस अधिकारी के द्वारा किया जाता है। साथ ही साथ IPC 166 ए का भी पुलिस अधिकारी अपराध करता है। तो ऐसे पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट आप सीधे कोर्ट में मुकदमा दर्ज करवा सकते हैं। IPC 166 ए में एक साल तक का सजा का प्रावधान किया गया है, साथ ही साथ जुर्माना भी लगाया जा सकता है। जब भी आप पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट में कोर्ट में मुकदमा दर्ज करवाएंगे तो हो सकता है कि पुलिस अधिकारी अपना ये पक्ष रखे कि संबंधित व्यक्ति ने हम मेरे पास एफआईआर दर्ज करवाने के लिए आया ही नहीं। तो पहले आपको इसका जो है एविडेंस तैयार करना होगा। जैसे आप पुलिस स्टेशन में जाके एफआईआर दर्ज करवाते हैं और पुलिस अधिकारी एफआईआर दर्ज नहीं करता है तो वहाँ पर आपको कोई वीडियो या फिर कोई ऑडियो रिकॉर्ड अपने पास कर लेना है, ताकि ये कोर्ट में आप सिद्ध कर पाएँ कि पुलिस अधिकारी ने आपका एफआईआर लेने से मना किया। या फिर आप एफआईआर का कॉपी को बाय पोस्ट भी पुलिस अधिकारी को भेज सकते हैं। उसके बाद जो है उसे एफआईआर दर्ज करना होगा। और आप जैसे बाय पोस्ट पुलिस अधिकारी को एफआईआर का कॉपी भेजेंगे तो आपको रजिस्टर्ड डाक से ही भेजना चाहिए, ताकि आपके पास ये सबूत भी हो जाए कि आपने जो है एफआईआर का कॉपी पुलिस अधिकारी को भेजा और उन्होंने एफआईआर दर्ज नहीं किया। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने Lalita Kumari versus state of UP के फैसला में कहा था कि जब भी कोई व्यक्ति पुलिस थाना में जाके एफआईआर दर्ज करता है तो पुलिस अधिकारी को एफआईआर दर्ज करना होगा, साथ ही साथ उस एफआईआर का उद्भेदन भी करना होगा, यानी कि एफआईआर दर्ज करने भर ही नहीं उसका जांच भी पुलिस अधिकारी को करना होगा। लेकिन यहाँ पर पुलिस अधिकारी आपका एफआईआर नहीं ले रहा है तो ऐसी परिस्थिति में आप पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट IPC का सेक्शन 166 ए का मुकदमा कोर्ट में दर्ज कर सकते हैं। साथ ही साथ आप सेक्शन 156(3 के तहत एफआईआर दर्ज करने का भी प्रार्थना पत्र कोर्ट को दे सकते हैं। हालांकि पुलिस अधिकारी यदि आपका एफआईआर नहीं लेता है या आपका एफआईआर लॉज नहीं करता है तो एफआईआर को किस आधार पर दर्ज करवाया जाए, इस टॉपिक पर मैंने पहले ही वीडियो बना दिया है कि आप एफआईआर किस माध्यम से दर्ज करवा सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग यही सिर्फ बात करेंगे कि यदि पुलिस अधिकारी आपका एफआईआर नहीं लेता है तो आप उस पुलिस अधिकारी को कैसे जेल भेज सकते हैं। साथ ही साथ ये भी प्रैक्टिकली देखा जाता है कि जब भी कोई व्यक्ति पुलिस के समक्ष एफआईआर लेके जाता है तो पुलिस उसे प्रेम पूर्वक नहीं बोलती है कि आपका एफआईआर नहीं लेंगे, उसके साथ जो है अपमानजनक व्यवहार करता है या फिर अमर्यादित जो है भाषा का प्रयोग करता है। यदि आप पुलिस स्टेशन एफआईआर लेके जाते हैं और यदि पुलिस अधिकारी आपके साथ अपमानजनक भाषा का उपयोग करता है या अमर्यादित भाषा का उपयोग करता है या पुलिस आपके साथ बुरा बर्ताव करता है तो ऐसे परिस्थिति में आप सीआरपीसी का सेक्शन 482 के तहत सीधे हाईकोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं उस पुलिस वाला के अगेंस्ट में। आपको बता दें, DK Basu versus state of West Bengal के फैसला में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि पुलिस किसी भी व्यक्ति के साथ अपमानजनक भाषा का उपयोग नहीं कर सकता है, यानी कि अमर्यादित भाषा का उपयोग नहीं कर सकता है। यदि आप पुलिस का इस बर्ताव से परेशान है तो आप सीधे हाईकोर्ट में उस पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट में याचिका दायर कर सकते हैं। आप जब भी पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट कोई भी एक्शन लेते हैं तो उसका सर्टिफाइड कॉपी निकाल के पीसीए के पास आपको भेजना चाहिए। पीसीए का फुल फॉर्म होता है पुलिस कंप्लेन अथॉरिटी। ये सभी स्टेट में जो है पीसीए का हेड ऑफिस है। पीसीए का मुख्य कार्य होता है कि पुलिस का कार्य प्रणाली पे नज़र रखना। यदि आप पुलिस के अगेंस्ट कंप्लेन करते हैं, पीसीए जो है वो आपको काफ़ी सहयोग करेगा। साथ ही साथ जो पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट आपने कंप्लेन किया है उस पुलिस अधिकारी का प्रमोशन रुकवा सकता है, साथ ही साथ उसे सस्पेंड करने से बर्खास्त करने तक का आदेश भी दे सकता है। तो आप जब भी पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट में कहीं कंप्लेन करते हैं तो आपको पीसीए को वो सर्टिफाइड कॉपी भेजना चाहिए। साथ ही साथ आपको बता दें कि पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट में आपको हमेशा कोर्ट का ही दरवाज़ा खटखटाना चाहिए, यानी कि पुलिस अधिकारी के अगेंस्ट यदि आप कहीं कंप्लेन कर रहे हैं तो आपको कोर्ट में ही कंप्लेन करना चाहिए और कहीं यानी कि कोई भी पुलिस स्टेशन में कंप्लेन नहीं करना चाहिए।